वेलकम अगेन फ्रेंड्स, बात करेंगे मुंह कड़वा लगता है, मुंह में स्वाद नहीं आ रहा है, मेटालिक टेस्ट आता है, तो उसके लिए क्या इलाज है, क्या करना चाहिए। तो मुंह में कड़वा लगना या स्वाद नहीं आना, इसके काफ़ी सारे कारण हो सकते हैं। जो सबसे बड़ा कारण है बात करें तो अगर आपको दवा चल रही हो, ज़्यादातर बात करें एंटीबायोटिक है काफ़ी तरह के और सप्लीमेंट वगैरह जैसे कि आयरन है, जिंक है, कैल्शियम है, तो दवाइयाँ और इन्फेक्शन वगैरह, शरीर में बुखार है, ये सबसे प्रमुख कारण होते हैं कड़वे स्वाद के। इसके साथ में कड़वे स्वाद का कारण ये भी हो सकता है कि आपके नेजल म्यूकोसा, जो नाक है जहाँ से स्मेल आती है, उसमें कोई इन्फेक्शन हो गया है, वायरल इन्फेक्शन है, कोई और बीमारी हो, या जो ओरल म्यूकोसा है जहाँ पे टेस्ट आता है, या टंग की म्यूकोसा है जहाँ पे टेस्ट आता है, या गले में, इन एरिया में इन्फेक्शन होने से यहाँ की म्यूकोसा डैमेज हो। तो जैसे अगर आपका गला ख़राब होता है, नाक के अंदर इन्फेक्शन होता है और सोर थ्रोट जैसे कि हम लोग बोलते हैं, इसके कारण भी आपको हो सकता है कि टेस्ट ना आए। और टेस्ट तब भी नहीं आता या अजीब सा टेस्ट आता है, कड़वा आता है, जब आपकी नर्व डैमेज हो जाए। ये नर्व जहाँ से ये टेस्ट का सेंसेशन जाता है ब्रेन के अंदर, वो डैमेज हो जाए। तो ये कुछ प्रमुख कारण हैं। जब तक हम कारण नहीं पहचानेंगे और कारण को नहीं हटाएंगे तब तक ये जो टेस्ट है, कड़वापन है मुंह का, ये नहीं जाएगा। एक गर्भावस्था भी बड़ा कारण है मुंह का कड़वा होने का। बहरहाल कुछ तरीके हैं, दवाइयाँ तो देखिए इसमें नहीं है, दवाइयाँ कोई नहीं है जिससे खाया जाए तो मुंह का कड़वापन चला जाए। कड़वापन ये ज़रूर देखा गया है कि अगर किसी का मुंह सूखता है, अगर मुंह सलाइवा कम बनता है, मुंह सूखता है, वो पानी नहीं पीते, या मुंह के अंदर ओरोडेंटल जो हाइजीन है वो गड़बड़ है, तो बैक्टीरिया ज़्यादा पनपते हैं और बैक्टीरिया पनपते हैं तो उससे फिर ये कड़वाहट आ सकती है। या शरीर में इन्फेक्शन होता है तो इन्फ्लेमेटरी साइटोकाइन निकलते हैं, उससे ये मुंह के अंदर कड़वाहट आती है। और जब हम लोग एंटीबायोटिक खाते हैं तो एंटीबायोटिक भी सलाइवा से सिक्रेट होती है, उससे कड़वाहट आ जाती है। तो सबसे जो कुछ तीन चार इंपॉर्टेंट बातें हैं, सबसे पहले मैं वही बता देता हूँ कि कैसे कड़वाहट को दूर करें। तो सबसे पहले नंबर पे है कि आप पानी पिए, मतलब जितना पानी दिन का हमें पीना है लगभग आठ दस ग्लास पिए, तीन चार लीटर, उससे हाइड्रेशन होगा, आपका मुंह नहीं सूखेगा। मुंह नहीं सूखेगा तो सलाइवा नॉर्मल मात्रा में बनेगा, तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन वगैरह जो है ये नहीं होगा। दूसरी चीज़, आपको ब्रश करना है दो बार, सुबह शाम ब्रश करेंगे, उससे भी अंदर आपके जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन वगैरह है वो ठीक हो जाएगा। इसके अलावा स्मोकिंग और अल्कोहल, ये दो चीज़ें हैं जो बीड़ी, गुटखा, सिगरेट है या शराब है, इसके कारण भी ये टेस्ट बड चली जाती है। मतलब जो आपको मेटालिक टेस्ट या अजीब सा टेस्ट आता है, इसके कारण भी होता है। इसके अलावा आप आ, कोई खट्टा फल हो, चाहे नींबू हो चाहे संतरा है, तो उसका जूस पी सकते हैं या नींबू के स्लाइसेस काट के मुंह में रख सकते हैं, तो उससे भी थोड़ी सी कड़वाहट दूर होती है। और जो बेकिंग पाउडर होता है, बेकिंग सोडा, उसको भी थोड़ा सा आप मुंह में उससे भी कुल्ला कर सकते हैं, उससे भी गार्गल कर सकते हैं, उससे भी फ़ायदा होता है। नमक के पानी से गार्गल करने से अगर किसी को इन्फेक्शन की वजह से, गले में इन्फेक्शन या मुंह के इन्फेक्शन की वजह से ये कड़वाहट आई है तो उसमें फ़ायदा हो सकता है। तो ये कुछ तरीके अपनाएं। और कुछ लोग ऐसा भी कर सकते हैं कि जिनको आदत हो च्युइंगम खाने की, तो शुगर फ्री च्युइंगम होता है, उसको चबाएंगे तो सलाइवा बनेगा, सलाइवा बनेगा तो आपको जो अजीब सा कड़वाहट या टेस्ट लग रहा है वो ठीक हो जाएगा। तो ये कुछ तरीके हैं जिनको अपनाया जा सकता है। स्पेशल कोई दवा आती नहीं है, आपको कारण ही देखना पड़ेगा। जैसे अगर किसी को अभी बुखार हो, गला ख़राब है, बुखार है, तो इंतज़ार करना पड़ेगा, तीन चार दिन इंतज़ार करना पड़ेगा, उसके बाद ठीक हो जाएगा। कोई स्पेशल एंटीबायोटिक चल रही है तो आप डॉक्टर से जाके मिल सकते हो, दोबारा से दिखा सकते हैं कि ये दवा से देखिए शायद मुझे कड़वाहट आ रही है। स्पेशली मैं जो सप्लीमेंट होते हैं, मल्टी मिनरल की बात करें, जिसमें आयरन डला हो या जिसमें कैल्शियम होता है या जिंक कॉपर रहता है, इस तरह के जो सप्लीमेंट होते हैं उनसे ये काफ़ी समस्या आती है। तो इससे आप इसको चेंज कर सकते हो, बदल कर सकते हो, या आपका काम हो गया है तो बंद कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको करना पड़ेगा। मैक्सिमम लोगों की शिकायत तो तभी होती है जब उनका कोई शरीर में इन्फेक्शन वगैरह हो, तब ये कड़वाहट रहती है, कोई दवा चलती रहती है। अगर ये दोनों कंडीशन नहीं है कि आपके शरीर में इन्फेक्शन भी नहीं है और आपके मतलब कोई दवा भी नहीं चल रही है, तो फिर आपको जाके अपने पूरे शरीर की जांच करनी पड़ेगी, देखना पड़ेगा कि ये कोई वायरल इन्फेक्शन की वजह से कोई न्यूरल डैमेज तो नहीं हो गया है। जैसे कोरोना वायरस का इन्फेक्शन था, उसमें इस तरह की समस्या हो रही थी, उसमें वायरस कर क्या रहा था, वो बेसिकली जो टेस्ट बड की जो न्यूरल नर्व थी उसको डैमेज कर रहा था और साथ में म्यूकोसा को भी डैमेज कर रहा था, टेस्ट बड को भी डैमेज कर रहा था। तो इस कारण से ये समस्या हो रही थी। तो ऐसे और भी जो दूसरे कारण होते हैं उनको हमें देखना रहता है। गर्भवती महिलाओं के साथ क्या होता है कि उनमें हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाता है, हार्मोन के कारण ऐसा होता है। तो उनको भी बेसिकली इनिशियल के जो थ्री मंथ होते हैं उस समय ज़्यादा तकलीफ़ होती है। तो उस समय कुछ ऐसी ही सलाह दी जाती है कि आप कुछ खट्टा चूसते रहो, जैसे कि इमली है, नींबू है, संतरा है, बार बार गार्गल करो, कुल्ला करो, दो तीन बार दिन में ब्रश करो, ढेर सारा पानी पियो, या आपको जो पसंद की चीज़ है उसको आप खाओ या उसको आप सूंघो, यही कुछ तरीके रहते हैं। तो अगर आपको ये कड़वाहट की समस्या है, मुंह के अंदर कड़वाहट की समस्या है, तो ये जो कुछ मैंने इम्पोर्टेंट कारण बताए हैं ये आप इनको देखें कि इनमें से क्या है और जो दो तीन सावधानियाँ बताई हैं। वैसे जो होम रेमेडीज़ होती हैं, जो हमारे घरेलू तरीके होते हैं, उसमें ये बताया जाता है कि जैसे कि हल्दी है या इसके अलावा अदरक है, लहसुन है, इनको जिस भी रूप में आपको पसंद हो, चाहे आप हल्दी को घोल के पी सकते हैं, अदरक की चाय काढ़ा वगैरह पी सकते हैं। इस तरीके की चीज़ें लेने से चूँकि इनके अंदर एंटीबैक्टीरियल या एंटी फंगल इफ़ेक्ट रहता है, तो उससे आपका जो टेस्ट बड है उसमें बैक्टीरिया का इन्फेक्शन नहीं होगा, हीलिंग वगैरह होती है। तो इस तरीके के भी आप जो तरीके रहते हैं वो ट्राई कर सकते हैं। बहरहाल मुंह की कड़वाहट के जो प्रमुख कारण हैं मैंने वो बता दिए हैं और ये भी बता दिया है कि ये समस्या आपकी कोई बीमारी होगी या कोई दवा चल रही होगी इसके कारण हुआ है। वो जैसे ये दोनों समस्याएं ठीक होंगी वैसे ही आपके मुंह का जो कड़वाहट है वो ठीक हो जाएगा। तो उम्मीद है कि ऐसे लोग जिनके मुंह के अंदर ये कड़वाहट की समस्या होगी उनको कुछ एक गाइडेंस मिल गया होगा कि इस कड़वाहट को कैसे मैं दूर कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। Thank you.